नमस्कार दोस्तों, डेट आज की देखो 17 August 2024 है। स्वागत है आपका editorial discussion में। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले पास्कल का एक कोट देख लीजिए। कोट है, justice without force is powerless, force without justice is tyrannical. इसका मतलब समझते हैं। देखो पहला हिस्सा, justice without force is powerless. अगर देखो सिर्फ न्याय हो पर उसे लागू करने की ताकत ना हो तो फिर क्या फायदा। जैसे कि देखो अगर कानून है पर पुलिस ना हो, कोर्ट का फैसला हो पर उसे लागू करने वाला कोई ना हो, तो आप बताओ क्या जस्टिस होगा? नहीं होगा। दूसरा हिस्सा, force without justice is tyrannical, मतलब सिर्फ ताकत हो, फोर्स का इस्तेमाल किया जाए सरकार के द्वारा या फिर राजा के द्वारा, बट बिना जस्टिस के, कोई कोर्ट नहीं, कुछ नहीं, सीधा राजा की मन में जो आया वो उसने कर दिया, तो आप बताइए क्या ये जुल्म नहीं हो जाएगा? जैसे देखो तानाशाही में ना लीडर अपनी मर्जी चलाता है, गुंडे गरीब लोगों को दबाते हैं, कोई पावरफुल कंट्री दूसरे पर हमला कर देता है, तो ये क्या है? ये है फोर्स विदाउट जस्टिस, ये टायरनिकल है। दोनों चीजें बैलेंस में होनी चाहिए, न्याय के साथ उसे लागू करने की ताकत होनी चाहिए और ताकत के साथ उसका सही इस्तेमाल जरूरी है, जस्टिस के साथ ताकत का इस्तेमाल जरूरी है। रियल लाइफ एग्जांपल्स आप देखिए, पुलिस उनके पास ताकत है पर उन्हें देखो न्याय के लिए यूज करना होता है। कोर्ट्स न्याय देते हैं पर उनके ऑर्डर्स लागू होते हैं। समझ गए? तो ये कंसेप्ट देखो काफी इंपॉर्टेंट है, इस पे एथिक्स में भी क्वेश्चन पूछ सकती है यूपीएससी और इवन एसे का कोट भी ये बन सकता है। डिस्कशन की बात करें आज देखो टोटल हम तीन इश्यूज डिस्कस करेंगे। सबसे पहला article essence of India's inflation problem. देखो काफी ना डीप में जाके इस आर्टिकल को हम समझेंगे बेसिक्स के साथ में, तो थोड़ा कंसंट्रेशन बढ़िया रखिएगा। और उसके बाद आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे ये वाला नीचे, ensuring social justice in the bureaucracy. फिर नेक्स्ट आर्टिकल तीसरे नंबर पे Africa and the mpox vaccine response, mpox infection के बारे में है ये आर्टिकल, लेकिन थोड़ा मेंस का एस्पेक्ट है। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी डिस्कशन में सबसे पहले important article essence of Indian inflation problem से संबंधित है। आप देखो सिलेबस पेपर थ्री में इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले ना कुछ बेसिक्स आपको बता देता हूं ताकि ये आर्टिकल अच्छे से समझ में आए। इन्फ्लेशन का क्या मतलब है? देखो इन्फ्लेशन एक इकोनॉमिक कंसेप्ट है जो हमें बताता है कि टाइम के साथ गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस में कितनी बढ़ोतरी हुई है। जैसे सिंपल एग्जांपल लेता हूं, मान लीजिए पिछले साल एक समोसे की वैल्यू थी एक रुपए, और इस साल समोसे की जो प्राइस है वो है डेढ़ रुपए, तो इन्फ्लेशन कितना हो गया? पचास परसेंट। गलत जवाब, क्योंकि देखो सिर्फ समोसे की कीमत कितनी बढ़ी है ये नहीं देखेंगे ना। ऐसा थोड़ी ना कि जनता सिर्फ समोसा ही खाती है रात दिन सुबह शाम समोसा समोसा समोसा, नहीं, और बहुत सारी चीजें जनता कंज्यूम करती है ना, तो उनका प्राइस कितना बड़ा बढ़ा वो भी तो देखा जाएगा ना। तो क्या किया गया, एक बास्केट बना लिया गया, टोकरी। अब टोकरी में ना उन गुड्स एंड सर्विसेज को शामिल किया गया जो एक average Indian household regularly consume करता है। ये बास्केट यानी टोकरी जो है वो रिप्रेजेंट करता है कि इंडियन फैमिली, एक एवरेज इंडियन फैमिली अपना पैसा कहां खर्च करती है। अब इस टोकरी में देखो फूड आइटम्स आएंगे जैसे राइस, आटा, दाल, सब्जी, दूध, फ्यूल आएगा जैसे कुकिंग गैस, ये सब चीजें, हेल्थ केयर जैसे मेडिसिन, डॉक्टर विजिट, कपड़े, school fees, books, transport, personal care items, entertainment, सब आ जाएंगे इस टोकरी में। समझ गए? मतलब एक बास्केट बना लिया और इस बास्केट में उन गुड्स एंड सर्विसेज को शामिल कर लिया जो एक average Indian household consume करता है। तो अब इन सब की वैल्यूज को मिला के देखा जाता है, ना सिर्फ एक आइटम को। इन्फ्लेशन का बेसिक कंसेप्ट आपको पता लग गया। अब इन्फ्लेशन में ही दो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, एक है हेडलाइन इन्फ्लेशन और दूसरा है कोर इन्फ्लेशन। इनका मतलब आपको पता होना चाहिए, आर्टिकल में बार-बार इनका मतलब आता है। सबसे पहले बात करते हैं हेडलाइन इन्फ्लेशन की। Change in the value of all goods in the basket. जो हमने अभी टोकरी के बारे में समझा था ना, उस टोकरी में देखो जितने भी गुड्स एंड आइटम्स आते हैं सबकी अपनी अपनी वेटेज है। जैसे फूड आइटम्स की वेटेज ज्यादा है, इंपॉर्टेंस के हिसाब से वेटेज है। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन काउंट करते वक्त ना सबकी वैल्यू को देखा जाता है पिछले साल के अपेक्षाकृत किसकी वैल्यू कितनी इंक्रीज या फिर डिक्रीज हुई है। तो ये जो हेडलाइन इन्फ्लेशन होता है ना, ये ओवरऑल प्राइस लेवल को मेजर करता है, इसमें हम सब कुछ शामिल करते हैं। लेकिन इसके विपरीत जो कोर इन्फ्लेशन होता है ना, वो काउंट करते वक्त हम टोकरी से ना food item and fuel items को निकाल देते हैं। टोकरी में जितने आइटम्स थे उसमें से हमने फूड आइटम और फ्यूल आइटम निकाल दिया और उसके बाद हमने फिर इन्फ्लेशन को मेजर किया, तो वो है कोर इन्फ्लेशन। ऐसा किस लिए किया जाता है? ऐसा देखो इसलिए किया जाता है क्योंकि आरबीआई का कहना है ये जो food item and fuel item है ना, ये देखो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करते हैं।
बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करते हैं। कभी टमाटर की कीमत एक किलोग्राम बीस रुपए, कभी एक किलोग्राम अस्सी रुपए। तो लॉन्ग टर्म ट्रेंड को नहीं बताता ये हेडलाइन इन्फ्लेशन, क्योंकि इसमें फूड आइटम्स हैं ज्यादा है वेटेज और फूड आइटम्स की वैल्यू ऊपर नीचे चलती रहती है। लेकिन कोर इन्फ्लेशन में जो आइटम्स है ना वो लॉन्ग टर्म ट्रेंड को शो करते हैं। अब देखो एक और टर्म है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, टर्म है इन्फ्लेशन टारगेटिंग। इन्फ्लेशन टारगेटिंग का क्या मतलब है? ये देखो एक ना मॉनिटरी, मॉनिटरी पॉलिसी स्ट्रेटजी है जो आरबीआई के द्वारा फॉलो की जाती है। इसमें आरबीआई ना इन्फ्लेशन को, हमारे देश की हम बात करें, आरबीआई इन्फ्लेशन को दो परसेंट से लेके छह परसेंट के बीच में रखने की कोशिश करता है और फोकस होता है कि इन्फ्लेशन चार परसेंट के आसपास रहे। और आरबीआई ये इंश्योर करता है किसके थ्रू? मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी के through. Monetary policy committee rates को देखो चेंज करती रहती है इन्फ्लेशन को इस रेंज में रखने के लिए। आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं। मान लीजिए इन्फ्लेशन जो है बढ़ गई है, अब मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी को इन्फ्लेशन को कम करना है, तो मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी क्या करेगी? रेपो रेट इंक्रीज कर देगी। रेपो रेट इंक्रीज कर देगी तो अब बैंकों को ना आरबीआई से लोन जो है वो महंगा मिलेगा। फिर देखो बैंक भी जो कंज्यूमर्स को लोन है वो महंगा देंगे, कंज्यूमर्स के पास में पैसे कम होंगे, वो कम खर्च करेंगे, चीजों की डिमांड कम होगी तो प्राइस कम होंगे, यानी इन्फ्लेशन कम होगी। तो ये मैंने आपको एग्जांपल की सहायता से बताया, तो ये टर्म भी इंपॉर्टेंट है, इन्फ्लेशन टारगेटिंग। बेसिक्स जानने के बाद में ना अब आप मुद्दे की बात करिए। देखो मुद्दा ये है, इस बार के इकोनॉमिक सर्वे ने ना एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है। आरबीआई जो अभी इन्फ्लेशन टारगेट कर रही है ना दो परसेंट से लेकर छह परसेंट के बीच में, इस इन्फ्लेशन में से ना आरबीआई फूड प्राइसेस निकाल दे। आप बोलोगे सर हमने अभी अभी पढ़ा है अगर ओवरऑल बास्केट में से फूड प्राइसेस और फ्यूल प्राइसेस निकाल देंगे तो वो बन जाएगा कोर इन्फ्लेशन। तो क्या इकोनॉमिक सर्वे ये बोलना चाहता है कि इन्फ्लेशन टारगेट करते वक्त आरबीआई जो है वो कोर इन्फ्लेशन देखे, ना कि हेडलाइन इन्फ्लेशन जिसमें बास्केट के सारे आइटम्स को कंसीडर किया जाता है? जी हां, इकोनॉमिक सर्वे का ओवरऑल पॉइंट यही है कि आरबीआई कोर इन्फ्लेशन पे ज्यादा फोकस करे बजाय के हेडलाइन इन्फ्लेशन पे। और इसके लिए इकोनॉमिक सर्वे ना कुछ पॉइंट्स भी देता है, जैसे जो मैंने भी आपको बता दिया शुरू में बेसिक्स बताते वक्त कि हेडलाइन इन्फ्लेशन ना ज्यादा फ्लक्चुएट करता है, चूंकि हेडलाइन इन्फ्लेशन में फूड और फ्यूल प्राइसेस शामिल हैं और ये फ्लक्चुएट होते रहते हैं। पेट्रोल कभी नब्बे रुपए, कभी सौ रुपए, कभी अस्सी रुपए, उसी प्रकार से फल और सब्जियों के दाम भी ऊपर नीचे चलते रहते हैं। इसके जवाब में देखो राइटर ये बोलते हैं, हमारे देश में ना अगर हिस्टोरिकल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से भी देखें ना तो अभी फूड प्राइस इन्फ्लेशन काफी ज्यादा है। इस साल के जून में फूड आइटम्स के जो प्राइस है ना, पिछले साल के अपेक्षाकृत 10% बढ़े हुए हैं और फूड प्राइस इन्फ्लेशन ना बढ़ी हुई है 2019 के बाद से ही। 2019 इसलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि बाद में तो देखो कोविड आ गया था, बाद में 2021 में नहीं 22 में यूक्रेन वार भी स्टार्ट हो गया था, तो इन वजहों से तो इन्फ्लेशन बढ़नी ही थी। लेकिन पॉइंट ये है इवन उनसे पहले भी इन्फ्लेशन बढ़ गई थी 2019 से ही। राइटर कहते हैं आरबीआई को काम दिया हुआ है इन्फ्लेशन को 2% से 6% के बीच में रखने का, लेकिन पिछले 5 सालों में आरबीआई हर बार फेल हुआ है इन्फ्लेशन को इस रेंज में रखने से। और यानी आरबीआई का जो ट्रैक रिकॉर्ड है पिछले 5 सालों से खराब है, इस रेंज में नहीं रख सका है आरबीआई। लेकिन इवन यूके में बैंक ऑफ इंग्लैंड जो है इनका ट्रैक रिकॉर्ड भी खराब है। इवन यूएस में फेडरल रिजर्व जिसका एम ये है इन्फ्लेशन को 2% रखना है, 2022 में यूएस में इन्फ्लेशन 8% से ज्यादा बढ़ गई थी। मतलब साफ है इन सभी इकोनॉमीज में भी जो फूड के प्राइसेस हैं वो काफी ज्यादा फ्लक्चुएट हुए हैं, जिस वजह से इवन ये बड़े-बड़े देश भी इन्फ्लेशन को रेंज में नहीं रख सके हैं। यहां पे देखो दो क्वेश्चंस अब इमर्ज होके आते हैं। पहला क्वेश्चन, इकोनॉमिक सर्वे जो ये सजेशन दे रहा है कि आरबीआई जो इन्फ्लेशन को टारगेट करे उसमें से फूड प्राइसेस निकाल दे, क्या आप इस चीज को जस्टिफाई कर सकते हो? और मान लीजिए अगर हमने फूड प्राइसेस को निकाल भी दिया, आरबीआई जो इन्फ्लेशन टारगेट करती है, तो क्या फिर आरबीआई अपने इन्फ्लेशन टारगेट को ठीक से अचीव कर सकेगी? राइटर कहते हैं दोनों क्वेश्चंस का आंसर जो है ना वो नो है। पहली चीज देखो, इंडिया अभी एक डेवलपिंग कंट्री है। इंडिया में आज भी गरीब लोगों की संख्या काफी ज्यादा है। और एक बेसिक चीज आपने भी आप अपने आस पड़ोस में देखी होगी, चूंकि गरीब लोग कम कमाते हैं इसलिए उनकी इनकम का एक बड़ा हिस्सा सिर्फ फूड आइटम्स पे खर्च हो जाता है। जब उनकी सैलरी वगैरह बढ़ती है, पैसे आते हैं, तब फिर वो और चीजों के बारे में सोचते हैं। लेकिन जब गरीब हैं, पैसे कम हैं, तो इनकम का बड़ा हिस्सा सिर्फ फूड को कंज्यूम करने में खर्च हो जाता है। जबकि डेवलप कंट्री में चूंकि पर कैपिटा इनकम ज्यादा होती है तो वहां पे इनकम का मान लीजिए सिर्फ 10% फूड आइटम्स परचेज करने में खर्च होता है, तो इंडिया जैसे देशों में 50% इनकम का पैसा जो है एक एवरेज इंडियन का वो खर्च हो जाता है फूड आइटम परचेज करने में। तो क्या देखो 50% पैसा जब Indian house hold food items में ही खर्च कर रहा है और फूड आइटम्स को ही आप निकाल दोगे इन्फ्लेशन टारगेटिंग में, तो कैसे इस चीज को जस्टिफाई किया जा सकता है?
जो चीज़ इंडियन हाउस होल्ड्स के लिए सबसे ज़्यादा मैटर करती है फूड आइटम्स, आप उनको ही रिमूव कर दोगे फिर बचेगा क्या? राइटर बोलते हैं देखो 2011-12 के बाद से ही फूड प्राइस इन्फ्लेशन कभी भी नेगेटिव नहीं हुई है, हर साल रेट बढ़ते जा रहे हैं और ये बेस ईयर है 2011-12 करंट कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का। तो मान के चलिए देखो इंडिया में Food Inflation की प्रॉब्लम है। अब आप इसे स्वीकार करके या तो स्टेप्स लो इसे एड्रेस करने के लिए, या फिर आप फूड प्राइसेस को निकाल दो, ये आपको डिसाइड करना है। अब देखो दूसरे क्वेश्चन का आंसर राइटर देते हैं, क्या फूड प्राइसेस को निकाल भी देंगे? मतलब अगर आरबीआई कोर इन्फ्लेशन पे फोकस करेगा तो क्या आरबीआई अपने 2% से 6% के बीच के टारगेट को अचीव कर सकेगा? इसका आंसर भी राइटर बोलते हैं नो, क्योंकि देखो पिछले 13 सालों में ना सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है कि आरबीआई कोर इन्फ्लेशन का टारगेट 4% के पास रख सकी है। कोर इन्फ्लेशन जिसमें फूड प्राइसेस नहीं आते हैं, पिछले 13 सालों में सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है कि कोर इन्फ्लेशन भी आरबीआई 4% तक लेकर आ सकी है। मतलब राइटर के अनुसार कोर इन्फ्लेशन को टारगेट करना भी उतना आसान नहीं है जितना आरबीआई सोचती है। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, डीप में जाकर राइटर बोलते हैं देखो कायदे से जब आरबीआई बैंक रेट्स इंक्रीज करती है ना, फॉर एग्जांपल रेपो रेट, तो मकसद यह होता है कि आरबीआई से बैंकों को लोन महंगा मिलेगा, बैंक फिर कंज्यूमर्स को लोन महंगा देंगे, यानी जनता के पास पैसा कम उपलब्ध होगा तो डिमांड कम होगी, डिमांड चीजों की कम होगी तो प्राइसेस अपने आप कम हो जाएंगे, यानी इन्फ्लेशन कम हो जाएगी अगर आरबीआई रेपो रेट इंक्रीज करता है तो। लेकिन राइटर कहते हैं देखो ऐसा होता नहीं है, उल्टा हो जाता है। उल्टा कैसे हो जाता है? अब आरबीआई ने रेपो रेट इंक्रीज कर दिया, बैंकों ने भी कंज्यूमर्स को लोन देना महंगा कर दिया। अब ऐसी सिचुएशन में देखो जनता के पास कम पैसा उपलब्ध होगा, डिमांड कम होगी, डिमांड कम होगी ना तो कंपनीज की सेल कम होना स्टार्ट हो गई, कंपनीज की सेल कम होगी तो उनका प्रॉफिट गिरने लगा, उनका प्रॉफिट गिरने लगा तो वो अपने प्रॉफिट को मेंटेन करने के लिए ना अपनी जो प्राइसेस है ना बढ़ा देते हैं आइटम्स के। तो मतलब इन्फ्लेशन कम कहां हुई? आरबीआई ने रेपो रेट तो इसलिए इंक्रीज किया था ना इन्फ्लेशन कम हो, डिमांड कम होगी तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगी। बट देखो डिमांड कम होने के बाद कंपनीज ने प्राइसेस कम नहीं किए। क्यों कम नहीं किए? क्योंकि उनकी सेल कम हो गई और वो प्रॉफिट को मेंटेन करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने प्राइस कम नहीं किए, ज्यादा प्रॉफिट कमा, कमाना उन्होंने स्टार्ट कर दिया क्योंकि सेल कम हो गई। तो इस चक्कर में फिर इन्फ्लेशन कम नहीं हुई बल्कि इन्फ्लेशन बढ़ गई।
फिर इसके बाद एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट राइटर रेज करते हैं कि देखो इवन Food Inflation जो है ना वो भी प्रभावित करता है कोर इन्फ्लेशन को। आप बोलोगे सर क्या बात कर रहे हो आप, कोर इन्फ्लेशन का तो मतलब ये है ना जिसमें फूड प्राइसेस और फ्यूल प्राइसेस नहीं आते हैं, जिनमें दोनों आते हैं वो तो हेडलाइन इन्फ्लेशन है। तो फिर तो वैसे कैसे Food Inflation जो है वो कोर इन्फ्लेशन को टारगेट कर सकता है, इफेक्ट कर सकता है? देखो सिंपल भाषा में आप समझिए, फैक्ट्रीज में काम कौन करते हैं? मजदूर लोग काम करते हैं ना। अब देखो वो घरों में ज्यादा पैसा किस पे खर्च करते हैं? इंडिया जैसे देशों में हमने शुरुआत में डिस्कस किया कि 50% पैसा वो खर्च कर देते हैं फूड आइटम्स पे। तो ना जब फूड प्राइसेस इंक्रीज हो गए तो ना वो अपने एम्प्लॉयर के पास जाएंगे और बोलेंगे कि सर जी महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई है, आप सैलरी इंक्रीज करिए हमारी, इतना सारा खर्चा तो फूड आइटम्स पे हो रहा है, आप तनख्वाह बढ़ाइए। तो ना फैक्ट्री मालिकों को तनख्वाह बढ़ानी पड़ेगी। जब फैक्ट्री मालिक सैलरी इंक्रीज करेंगे ना तो फिर वो क्या करेंगे, वो अपना प्रॉफिट तो मेंटेन करके चलेंगे, वो जो भी प्रोडक्ट बनाते हैं उनके दाम इंक्रीज कर देंगे, मतलब जनता को महंगे प्रोडक्ट्स परचेज करने पड़ेंगे। तो आप बताइए Food Inflation ने कोर इन्फ्लेशन को प्रभावित किया या नहीं किया? कर दिया। बेशक कोर इन्फ्लेशन में फूड आइटम्स नहीं आते, लेकिन फैक्ट्रीज में मजदूर काम करते हैं, फूड प्राइसेस बढ़ गए तो वो अपने मालिकों को बोलेंगे कि हमें तनख्वाह ज्यादा दीजिए, और तनख्वाह ज्यादा देंगे जब एम्प्लॉयर तो वो अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के दाम बढ़ा देंगे। दाम बढ़ा दिए तो जनता को वो महंगे परचेज करने पड़ेंगे, मतलब इन्फ्लेशन बढ़ गई। इसके बाद राइटर बोलते हैं दिक्कत देखो पता क्या है, आरबीआई ना इंटरेस्ट रेट से, जैसे रेपो रेट से, बाकी रेट से ना इन्फ्लेशन कंट्रोल करना चाहता है, लेकिन ना आरबीआई फूड प्राइसेस को कंट्रोल नहीं कर सकता, जो इन्फ्लेशन का सबसे बड़ा रीजन है। देखो 1991 के बाद से ना दुनिया भर में ये आइडिया आया कि सेंट्रल बैंक्स को इन्फ्लेशन कंट्रोल करना चाहिए। इंडिया ने भी ये आइडिया अपनाया, लेकिन बिना ये सोचे कि इंडिया के लिए क्या सही है क्या नहीं है। इंडिया में देखो सरकार का बस ज्यादा चलता है फूड प्राइसेस पे, ना कि आरबीआई का। तो आरबीआई का फूड प्राइसेस पे कंट्रोल ही नहीं है, तो कैसे आरबीआई फिर इन्फ्लेशन को टारगेट कर सकता है? नहीं कर सकता। ना तो कोर इन्फ्लेशन को टारगेट कर सकता है, ना ही हेडलाइन इन्फ्लेशन को, क्योंकि अभी हमने समझा इवन कोर इन्फ्लेशन जिसमें फूड एंड फ्यूल नहीं है, फूड प्राइसेस उस कोर इन्फ्लेशन को भी अफेक्ट करता है। वो लेबर वाला एग्जांपल हमने समझा, वो फैक्ट्री मालिक को जाके बोलेगा फूड आइटम के दाम बढ़ गए हैं, आप सैलरी इंक्रीज करिए, तो इससे कोर इन्फ्लेशन भी प्रभावित हो जाता है। लास्ट में कंक्लूजन में हम कह सकते हैं राइटर्स का मेन पॉइंट यही है कि आरबीआई ये बोल रहा है कि हमें कोर इन्फ्लेशन टारगेट करने दीजिए, लेकिन कोर इन्फ्लेशन भी आरबीआई ठीक से टारगेट नहीं कर सकेगा, क्योंकि फूड प्राइसेस कोर इन्फ्लेशन को भी अफेक्ट करते हैं और अगर हमें देखो फूड प्राइसेस स्टेबल रखने हैं ना, तो हमें डिमांड एंड सप्लाई पे ज़्यादा फोकस करना होगा, हमें एग्रीकल्चर में प्रोडक्शन पे ज़्यादा फोकस करना होगा, ज़्यादा पैदावार इंश्योर करना होगा, तब जाके हम फूड प्राइसेस स्टेबल रख सकते हैं, तब जाके हम इन्फ्लेशन कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज देखो ये सिर्फ आरबीआई बोलता रह जाएगा कि हाँ फूड प्राइसेस निकाल दीजिए, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पहले तो बात निकलने नहीं चाहिए फूड प्राइसेस, क्योंकि हमारे में देश में average house hold food item से ज़्यादा कंज्यूम करता है। और दूसरी बात, अगर निकाल भी दो तो भी फूड प्राइसेस अफेक्ट करते हैं कोर इन्फ्लेशन को, आरबीआई नहीं कर सकेगा इन्फ्लेशन टारगेट। इसके लिए आप ज़्यादा फूड आइटम्स प्रोड्यूस हो हमारे देश में, ये इंश्योर करो। तो पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद देखो नेक्स्ट आर्टिकल ब्यूरोक्रेसी में Social Justice से संबंधित है। आप सिलेबस में GS Paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो, Social Justice से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो राहुल गांधी ना लीडर ऑफ अपोजिशन है, वो 29 जुलाई 2024 को ना एक स्पीच दे रहे थे जिसमें उन्होंने ये बोला, जिस टीम ने बजट प्रिपेयर किया ना, 20 ऑफिसर्स की टीम, उसमें ना एक भी शेड्यूल कास्ट या फिर शेड्यूल ट्राइब का ऑफिसर नहीं था। सिर्फ एक ऑफिसर माइनॉरिटी से था और एक ऑफिसर ओबीसी से था। ये बात उन्होंने बोली। इसके बाद सरकार ने भी जवाब दिया कि अच्छा एक बात बताओ, राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट में कितने लोग माइनॉरिटी कम्युनिटी के, कितने शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के या फिर शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी के हैं? आप एक बात बताओ, राजीव गांधी फाउंडेशन में कितने लोग एससी एसटी हैं? तो मतलब ये पॉलिटिकल वार स्टार्ट हो गया। लेकिन देखो मुद्दा ये है, ब्यूरोक्रेसी में सीनियर लेवल पे एससी एसटी कम्युनिटी के ऑफिसर्स कम क्यों होते हैं, उसका रीजन क्या है? राइटर कहते हैं आप एक बार डेटा देखिए, उसके बाद मैं आपको रीजन बताता हूं। अभी देखो हमारे देश में ना 322 ऑफिसर्स ऐसे हैं जो जॉइंट सेक्रेटरी या फिर सेक्रेटरी की पोस्ट पे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, अलग-अलग मिनिस्ट्रीज में, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में। इनमें देखो अब 16 तो एससी कम्युनिटी के हैं, 13 एसटी कम्युनिटी के हैं, 39 ओबीसी कम्युनिटी के हैं और सबसे ज्यादा 254 जनरल कैटेगरी के हैं। अब राइटर इसका रीजन बताते हैं ऐसा क्यों होता है। देखो आप एक बात बताइए, नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कितने होते हैं एक जनरल के पास में? 6। और एज लिमिट कितनी होती है? एज लिमिट है 32। ओबीसी के लिए क्या सिचुएशन है? ओबीसी के लिए नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स होते हैं 9 और एज लिमिट कितनी होती है? 35। 35 तक वो अटेम्प्ट्स दे सकते हैं। अब आते हैं एससी कम्युनिटी और एसटी कम्युनिटी की तरफ। नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कितने होते हैं? नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स होते हैं अनलिमिटेड।
कितने भी अटेम्प्ट्स दे सकते हैं, लेकिन हाँ एज लिमिट जरूर है, एज लिमिट है 37 तक, तो अनलिमिटेड तो कहने की बात है। 37 तक कितने भी अटेम्प्ट्स लिए जा सकते हैं एससी या फिर एसटी कम्युनिटी के एस्पायरेंट के द्वारा। और सबसे लास्ट में पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज, यानी डिसेबिलिटी वाले जो एस्पायरेंट्स हैं उनकी एज लिमिट है 42, सबसे ज़्यादा 42। अगर देखो पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी वाले एस्पायरेंट्स ओबीसी कम्युनिटी के हैं तो 42 एज, मैक्सिमम अटेम्प्ट्स 9। अगर वो एससी एसटी कम्युनिटी से हैं तो फिर उनके अटेम्प्ट्स पे कोई लिमिट नहीं, 42 एज तक। ये सारा बेसिक चीज़ें राइटर ने इसलिए बताई क्योंकि देखो राइटर यहाँ पे एक पॉइंट रेज करना चाहते हैं। पॉइंट ये है एससी और एसटी कम्युनिटी के लिए चूंकि एज लिमिट 37 है, बहुत सारे एससी और एसटी कम्युनिटी के जो एस्पायरेंट्स हैं ना बाद में सिलेक्ट होते हैं। कोई 34 की एज में सिलेक्ट हुआ, कोई 35 में, कोई 36 में भी, कोई 33 में, कोई 32 में, लेट ज्वाइन किया। अब देखो अगर आप सर्विस को लेट ज्वाइन करते हो ना, रिटायरमेंट एज तो अभी सबके लिए सेम है, लेकिन आपने लेट ज्वाइन किया तो इसका मतलब आप टॉप पे नहीं जा पाते, आप टॉप पर जाने से पहले ही रिटायर हो जाते हो। ये प्रॉब्लम है जिसकी वजह से एससी एसटी कम्युनिटी के जो ऑफिसर्स हैं वो टॉप पे नहीं जा पाते, क्योंकि उन्होंने सर्विस को लेट ज्वाइन किया और वो जल्दी रिटायर हो गए। जबकि फॉर एग्जांपल जनरल कम्युनिटी के जो ऑफिसर्स हैं ना, उन्होंने जल्दी ज्वाइन कर लिया, उनके लिए एज लिमिट कम है, 32 है, जल्दी ज्वाइन कर लिया तो उनके पास ज्यादा सर्विस ईयर्स हैं, इसलिए वो टॉप पे जा पाते हैं। राइटर कहते हैं देखो सरकार को ना एफिशिएंसी और कॉम्पिटेंस पे ज्यादा फोकस करना चाहिए, लेकिन यहां पे एज जो है वो डिटरमाइन कर रही है कि टॉप पर कौन पहुंचेगा। तो राइटर का सजेशन ये है कि ना आप ना सर्विस के ईयर्स फिक्स कर दो, जैसे जो भी सिविल सर्विसेज को ज्वाइन करेगा उसका 35 साल का कार्यकाल होगा। इसका फायदा यह होगा कि सभी ऑफिसर्स की रिटायरमेंट एज अलग-अलग हो जाएगी। अब मान लीजिए किसी ने ना 25 साल की उम्र में सिविल सर्विसेज को ज्वाइन कर लिया, वो 35 साल तक काम करेगा, वो 60 पे रिटायर हो जाएगा। अब किसी का सिलेक्शन 35 साल में हुआ, वो 35 साल काम करेगा क्योंकि सर्विस ईयर तो फिक्स हो जाएंगे, तो फिर वो रिटायर होगा 70 की एज में। तो इससे होगा क्या, एससी और एसटी कम्युनिटी के जो एस्पायरेंट्स हैं जो लेट एज में सिलेक्ट हुए वो भी 70-70 साल तक काम करेंगे और टॉप पर पहुंचेंगे।
लेकिन देखो फिर एक तर्क यह आता है कि सेवेंटीज में काम नहीं करवाना चाहिए, बहुत बूढ़ा हो जाता है इंसान और ठीक से काम नहीं कर पाता। तो फिर राइटर इसके जवाब में ये बोलते हैं कि चलो मान लिया सेवेंटीज में काम नहीं करवाना चाहिए, तो ना फिर एज लिमिट सबके लिए थोड़ी थोड़ी डिक्रीज की जा सकती है, दो दो साल। जैसे जनरल कम्युनिटी के लिए अभी बत्तीस साल है तो इसे तीस साल कर दो, ओबीसी के लिए पैंतीस है तो तैंतीस कर दो, सबके लिए दो दो साल कम कर दो। फिर इसका फायदा यह होगा सिक्सटी सेवन तक मैक्सिमम सभी ऑफिसर्स रिटायर हो जाएंगे। और सरकार एक काम यह कर सकती है, सरकार यह करे कि सिक्सटी टू के बाद एक ना मेडिकल फिटनेस टेस्ट करवा ले सरकार, जो ऑफिसर मेडिकली फिट हो वहीं फिर आगे काम करे सिक्सटी टू के बाद, अगर जो मेडिकली फिट नहीं है उनको फिर सरकार रिटायरमेंट दे दे, ऐसा कुछ भी सरकार करवा सकती है। वैसे भी देखो अभी ना बहुत सारे ऑफिसर्स रिटायर हो जाते हैं, लेकिन सरकार उनको कहीं ना कहीं एडजस्ट कर लेती है। जैसे हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल, बहुत पहले रिटायर हो चुके हैं लेकिन अभी भी वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। ऐसे बहुत सारे ऑफिसर्स हैं, रिटायरमेंट के बाद भी सरकार उनको यूज करती रहती है अलग अलग पोजीशंस पे। और वैसे भी देखो लाइफ एक्सपेक्टेंसी हमारे देश में इंक्रीज हो रही है, मेडिकल फैसिलिटीज अच्छी हैं, एवरेज जो एज है वो इंक्रीज हो रही है, तो ये हम कर सकते हैं अगर हम हायर लेवल पे एससी एसटी कम्युनिटी के ऑफिसर्स की रिप्रेजेंटेशन को इंप्रूव करना चाहते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, राइटर के सजेशंस हैं, चलते हैं आगे। इसके बाद देखो next article mpox vaccine response से संबंधित है। आप ना सिलेबस में GS Paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले ना मैं आपको एमपॉक्स के बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी जो है वो दे देता हूं ताकि आर्टिकल अच्छे से समझ में आए। एमपॉक्स देखो एक वायरल इन्फेक्शन है जो मंकी पॉक्स वायरस से होता है। इसे ना पहली बार नाइनटीन सेवेंटी में ह्यूमंस में देखा गया और वो भी मेनली अफ्रीकन रीजन में। ये जो एमपॉक्स है ये जूनोटिक डिजीज है। जूनोटिक डिजीज मतलब वो जो एनिमल से इंसान में आते हैं। और मंकी पॉक्स जो वायरस है ये देखो पॉक्स वायरस की ही एक स्पीसीज है। पॉक्स वायरस में ये सारे वायरस आ जाते हैं जैसे स्मॉल पॉक्स, काउ पॉक्स, और उन्हीं की एक प्रजाति है ये मंकी पॉक्स वायरस। सिम्टम्स की बात करें तो बुखार, सरदर्द, मसल्स में दर्द, पीठ में दर्द, थकान, रैशेज स्किन पे, ये सब क्या है सिम्टम्स हैं। ह्यूमंस से ह्यूमंस में कैसे फैलता है ये वायरस? देखो एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में ये वायरस फैलता है बॉडी फ्लूइड से। जैसे किसी ने खांसी की और पास में कोई था जो इन्फेक्टेड नहीं था तो फिर उसको भी इन्फेक्शन हो गया, या फिर सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से। अब देखो ये जो एमपॉक्स वायरस है ना, इसके दो मेन स्ट्रेन्स हैं। एमपॉक्स वायरस के दो मेन स्ट्रेन्स हैं, एक है क्लेड वन एक है क्लेड सेकंड। जो ये क्लेड टू है ना, क्लेड सेकंड, ये मेनली वेस्ट अफ्रीका से आया और जो क्लेड वन है ना ये सेंट्रल अफ्रीका से आया, जैसा कि आप मैप में भी देख सकते हो। लेकिन देखो क्लेड वन वाला जो वायरस है ना ये ज्यादा खतरनाक है और क्लेड टू वाला जो वायरस है ये कम खतरनाक है। आप यहां पर देखो क्लेड वन जो वायरस का स्ट्रेन है ना, इसकी वजह से जो मोर्टेलिटी रेट है वो तीन परसेंट से लेके छह परसेंट के बीच में है। और क्लेड सेकंड ये जो वायरस का स्ट्रेन है ना, ये जिसको इन्फेक्ट करता है मोर्टेलिटी रेट बहुत कम है, जीरो पॉइंट वन परसेंट। अब देखो हो क्या रहा है, 2022 में भी ना एमपॉक्स का आउटब्रेक देखने को मिला था, यूके से स्टार्ट हुआ था, बाद में यूरोप के काफी सारे देशों में केस सामने आए, सौ से ज्यादा देशों में उस समय केस सामने आए थे। लेकिन उस समय ना जिस वायरस के स्ट्रेन का ज्यादा इंफेक्शन देखने को मिला था ना, वो था clade two B. Clade two B उतना खतरनाक नहीं था। 2022 में भी एमपॉक्स का आउटब्रेक देखने को मिला था, उस समय वायरस फैल रहा था क्लेड टू बी, ये उतना खतरनाक नहीं था। प्राइमरली उन मैन को ज्यादा इफेक्ट कर रहा था जो दूसरे मैन के साथ सेक्स कर रहे थे, और बच्चों में, एडोलसेंट में लिमिटेड केसेस सामने आए थे 2022 में इस वायरस के, क्लेड टू बी वायरस के। लेकिन जो नया वायरस है ना क्लेड वन बी, जिसके अब ज्यादा केसेस सामने आ रहे हैं, क्लेड वन बी ये देखो ज्यादा लीथल है, ये इवन सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से भी और नॉन सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से भी फैल रहा है। ये क्लेड वन बी वाला जो स्ट्रेन है ना, ये देखो सितंबर 2023 में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो में इमर्ज हुआ और तब से लेके अभी तक ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन हो रहा है। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो में ना इस क्लेड वी वन वायरस के इन्फेक्शन के दो तिहाई जो केसेस है ना, वो तो देखो बच्चों में है, उन लोगों में है जिनकी एज 15 से कम है। तो ये काफी चिंता की बात है। इस साल डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो में इस वायरस के दो हज़ार आठ सौ तिरसठ कंफर्म्ड केसेस हैं और 517 डेथ भी हो चुकी हैं। तो जिस हिसाब से ये नया वायरस खतरनाक है और तेजी से फैल रहा है ना, तो डब्ल्यू एच ओ ने एमपॉक्स को ना public health emergency of international concerns declare कर दिया है। और ऐसा डब्ल्यू एच ओ ने देखो दूसरी बार किया है, मतलब 2022 में भी ऐसा किया था जब यूरोप में एमपॉक्स वायरस फैलना स्टार्ट हुआ था, लेकिन उस समय क्लेड टू बी थी, टू बी था ना कि वन बी। लेकिन इस बार क्लेड वन बी है जो ज्यादा खतरनाक है, जो कोंगो से अफ्रीका के दूसरे देशों में भी फैल रहा है। इसलिए दूसरी बार डब्ल्यू एच ओ ने इसे public health emergency of international concern कर दिया है दो साल में। और देखो 2017 से लेके अभी तक पहली बार ऐसा हुआ है कि डब्ल्यू एच ओ की ना इमरजेंसी के कमेटी मिली और पहली ही मीटिंग के बाद अफ्रीका में किसी डिजीज आउटब्रेक को डब्ल्यू एच ओ ने public health emergency of international concern declare कर दिया। मतलब इमरजेंसी मीट के पहली मीट के बाद ही। अदरवाइज तो देखो अफ्रीका में कोई डिजीज का आउटब्रेक देखने को मिलता है, आसानी से जल्दी से डब्ल्यू एच ओ उसे public health emergency of international concern declare करता नहीं है। जिस हिसाब से देखो ये वायरस फैल रहा है ना, उस हिसाब से वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। दस मिलियन डोजेज की आवश्यकता है डिजीज के आउटब्रेक को रोकने के लिए, बट वैक्सीन अवेलेबल है सिर्फ 0.21 मिलियन, यानी दो लाख ही वैक्सीन अवेलेबल हैं। जरूरत है एक करोड़ वैक्सीन की। इवन देखो 2022 में जब ये फैल रहा था ना वायरस एमपॉक्स वाला यूरोप में और इवन यूएस में, तो भी उस समय वैक्सीन्स को अफ्रीका में सप्लाई नहीं किया गया था, जबकि डिजीज का जो मेन ओरिजिन है वो अफ्रीका में ही है। अभी देखो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो और नाइजीरिया, इनको इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया है वैक्सीन के लिए। इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन में क्या होता है, जैसे कोई ड्रग वगैरह या फिर इक्विपमेंट जरूरी है इस इमरजेंसी के समय में, बट देखो नॉर्मल प्रोसीजर से चलते तो अप्रूवल में ज़्यादा समय लगता, बट फिलहाल इमरजेंसी में यूज़ करने के लिए उसे जल्दी अप्रूवल दे दिया गया है इन दो देशों में कि यूज़ कर लो, फिलहाल इमरजेंसी है। तो पॉइंट यहाँ पे देखो वैक्सीन इक्विटी का है। जो गरीब देश हैं बेचारे वो वैक्सीन अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, वहाँ पे अवेलेबल नहीं है क्योंकि उनकी तरफ कोई ध्यान ही नहीं देता। ये वही बात हो गई जैसे किसी देश के अंदर भी जब महामारी फैलती है तो अमीर लोगों के पास पैसा होता है, वो सब कुछ अफोर्ड कर लेते हैं, अच्छा इलाज अफोर्ड कर लेते हैं, लेकिन गरीब लोग वो ज़्यादा मारे जाते हैं। उसी प्रकार से गरीब देश उनको ज़्यादा नुकसान होता है किसी डिजीज़ के आउटब्रेक का। तो क्या ये जस्टिस है? ये एक बड़ा क्वेश्चन है यहाँ पर। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। लास्ट में जो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है वो देख लीजिए। जो core inflation and headline inflation वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया ना, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है जो आपको अटेम्प्ट करना है दो सौ पचास वर्ड्स में। तो देखो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। मिलते हैं मंडे को फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, अपना बेस्ट दीजिए, खुश रहिए। Thank you, thank you very much for discussion.